आप देख रहे हैं चाई टाइम नियूज पढ़ाओ क्योंकि वाकी सारे देश कर रहे हैं उससे मुझे ध्यान आता है जब देश में कंप्यूटर आया था तो हमारा ये विपख्षी था जो बैल गारी लेकर बहार आकर अपोस्ट कर रहा था था अधार लाख हो युगा बेरोज़दार हो जाएंगे बेरोज़दारी पर बढ़ जाएगी ये सरकार युवा विरूथी सरकार है और क्या हुआ कि प्यूटर आने के बार अगर किसी देश को सबसे जादा फाइदा हुआ देश के युवाओं को फाइदा हुआ वो भारत के बच्चों को फाइदा हुआ आज हम लों बड़े-बड़े लीडर्श अगर एट नरके बड़ेर किसी क्रीओ ये सबसे क्रिबढ़ रहे हैं कि क्या है कि उसके वंज्चर क्या हैं इंपॉम् sollte Jeanne की कशिशिच की जाती है क्या है इकोसिस्टम बनने की जरुवत क्या है, वगर 3.0 क्या है, तो इसलिए हम उसको टैक्स भी करेंगे और हम उसका ट्रिप्टो रेगलेशन भी नहीं निकालेंगे. मैंने आपको तुम्प्यूतर का उभारण दिया. ऐसे ही इंतने जभ आया था देश महीं के दुनिया में, हर दिस्रुपिव तेक्नॉलिजी आपको भी दिस्रुप करेगी. पॉलिसी को डिस्राप करेगी. और हमारी जिम्मेदारी बनती है कि हम उस technology के आगे बनकर एक regulatory framework बनाएं और इसे हम घपड़ाएं नहीं आज जब internet आया सबसे ज़्यादा अगर फाइदा हुआ तो हमारे ही देशवासियों को हुआ पर दो किस बात का होता है क्योंकि हम उनके लिए एक enabling ecosystem नहीं बना पाए उस वर्ज़न से वो दूसरे देशों में जाकर आज आज आप California देखीजे, United States देखीजे, Europe देखीजे, जो जो बड़ी-बर्ती नाशनल्स हैं, technology related companies हैं उसको है हमारे Indians ही करते हैं तो आज वही तैलेंट अगर हमारे देश में ऐसी कम्रीज बनाता, तो क्या हमारे देश को फाइटा नहीं होता Sir, I will just conclude with just one last bit Sir, we are living in the world of Web 3.0 Either we choose to bite the bullet or we dodge the bullet If we bite the bullet, we will be able to create an enabling ecosystem for our youth and empowering them and empowering the economy If we choose to dodge the bullet, we can continue to feel great that Indians are doing well abroad We can continue to take pride in that reflected glory but at the cost of empowering our own nation So I would request the finance minister to think about it and thank you so much